आज मैं आप लोगों को इस सेशन में विजयनगर साम्राज्य के तीसरे वंश तुलु वंश के शासक अच्युत देवराय एवं इस वंश के अंतिम शासक सदाशिव राय तथा साथ ही विजयनगर साम्राज्य के अंतिम वंश आरवीडु वंश के बारे में विस्तार से बताऊंगी। उसके बाद विजयनगर साम्राज्य के पतन के प्रमुख कारणों के बारे में भी बताऊंगी। चलिए बिना किसी देरी के साथ इस सेशन को शुरू करते हैं। कृष्ण देवराय ने 1529 ईस्वी में अपनी मृत्यु से पूर्व अच्युत देवराय को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। उत्तराधिकारी का अर्थ है उस वंश का अगला शासक जो कि उनकी मृत्यु के पश्चात राज सिंहासन पर बैठेगा। कृष्ण देवराय तथा उनके प्रशासनिक कार्यों के बारे में मैंने आप लोगों को अगले सेशन में ही बताया था कि कैसे कृष्ण देवराय जी ने अपनी मृत्यु के पहले ही अच्युत देवराय को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। अगर आप लोगों ने मेरे पिछले सेशन या विजयनगर साम्राज्य के अन्य वीडियोज नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं, मैंने वहां पर उसके लिंक्स डाल दिए हैं। अच्युत देवराय के शासनकाल में पुर्तगालियों ने तुतीकोरिन के मोती क्षेत्र पर विजय प्राप्त कर ली थी। हमने आप लोगों को पिछले सेशन में बताया था कि कृष्ण देवराय के समय में पुर्तगालियों के अच्छे संबंध थे। पुर्तगालियों का कृष्ण देवराय के साथ हुई संधि के समय उन्होंने विजयनगर में ही केवल घोड़े के व्यापार करने का वादा किया था, लेकिन कृष्ण देवराय की मृत्यु के साथ ही पुर्तगालियों के विजयनगर साम्राज्य से संबंध भी खत्म हो गए। पुर्तगालियों ने विजयनगर साम्राज्य के तुतीकोरिन क्षेत्र पर आक्रमण कर उसे अपने अधीन कर लिया था। अच्युत देवराय तिरुपति एवं कमहस्तो नामक दो स्थानों के सिंहासन में अपने शासन कार्यों का संचालन करता था। अच्युत देवराय के शासनकाल में वैसे कोई युद्ध या उन्होंने कोई विशेष कार्य नहीं किए थे, लेकिन फिर भी वह एक कुशल शासक के रूप में जाने जाते हैं। अच्युत देवराय की मृत्यु के पश्चात अच्युत देवराय का पुत्र सदाशिव सिंहासन पर 1542 ईस्वी में बैठा। उसका शासनकाल 1542 ईस्वी से लेकर 1570 ईस्वी तक माना जाता है। सदाशिव राय विजयनगर साम्राज्य का नाम मात्र का शासक था। उसके शासन की वास्तविक शक्ति आरवीडु वंशीय मंत्री राम राय के हाथों में थी। कहा जाता है कि उसने सेना में बहुत बड़ी संख्या में मुसलमानों की नियुक्ति की थी।
राम राय की नीति का एक महत्वपूर्ण लक्षण था दक्कन की सल्तनतों के झगड़ों में उसका सक्रिय हस्तक्षेप, जिसमें उसको सफलता भी मिली थी। इससे पूर्व इस नीति का पालन किसी विजयनगरीय शासक ने नहीं किया था। उसने पुर्तगालियों से एक व्यापारिक समझौता किया, जिससे बीजापुर के राजा को घोड़े की बिक्री बंद कर दी गई। वही बीजापुर जो कृष्णदेवराय के समय में पुर्तगालियों के साथ उनकी शत्रुता से प्रसिद्ध था। 1565 ईस्वी में तालाकोटा की लड़ाई में दक्षिण की संयुक्त सेना ने विजयनगर को पराजित किया। इस पराजय के पश्चात राम राय की मृत्यु हो गई और एक नए वंश का उदय हुआ, जिसे हम विजयनगर साम्राज्य के चौथे वंश आरवीडु वंश के नाम से जानते हैं। चलिए अब हम लोग चौथे वंश आरवीडु वंश के बारे में देखते हैं। आरवीडु वंश 1570 ईस्वी से लेकर 1640 ईस्वी तक चला था। तालीकोटा के युद्ध के बाद राम राय के भाई तिरुमाला ने वेनुगोंडा को विजयनगर के स्थान पर अपनी राजधानी बनाई थी। 1586 ईस्वी में वेंकट द्वितीय गद्दी पर बैठा। उसने चंद्रगिरी को अपना मुख्यालय बनाया था। 1612 ईस्वी में राजा अड्राय ने वेंकट द्वितीय से अनुमति लेकर श्रीरंगपट्टनम की सूबेदारी के नष्ट होने पर मैसूर राज्य की स्थापना की। वेंकट द्वितीय को चित्रकला में बड़ी रुचि थी। इसे यूरोपीय चित्र बहुत पसंद थे। इसलिए कहा जाता है कि वेंकट ने दो जेसुइट चित्रकार अपने दरबार में रखे थे। आरवीडु वंश वैसे तो सत्रहवीं शताब्दी के मध्य तक जीवित रही, लेकिन सोलहवीं शताब्दी के मध्य तक ही विजयनगर के अधिकतर नायकों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी। श्रीरंग तृतीय विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक था। विजयनगर कालीन सेना नायकों को नायक कहा जाता था। ये नायक भू सामंत थे, जिन्हें राजा वेतन के बदले उनकी आधिकारिक सेना को रखरखाव के लिए विशेष भूखंड दे देता था, जो अमरम कहलाता था। विजयनगर काल में भू राजस्व एवं भूधारणा व्यवस्था बहुत व्यापक थी और भूमि को अनेक श्रेणियों में विभाजित किया गया था। भूमि मुख्यतः सिंचाई युक्त या सूखी जमीन के रूप में वर्गीकृत की जाती थी। लगान का निर्धारण भूमि की उत्पादकता और उसकी स्थिति के अनुसार किया जाता था, परंतु भूमि से होने वाली पैदावार और उसकी किस्म भू राजस्व के निर्धारण का सबसे बड़ा आधार था।
विजयनगर के पूरे साम्राज्य में भू राजस्व की दरें समान नहीं थी। ब्राह्मणों के स्वामित्व वाली भूमि से उपज का बीसवां भाग और मंदिरों की भूमि से उपज का तीसवां भाग लगान के रूप में लिया जाता था। इस समय भिखारियों, मंदिरों व वेश्याओं पर भी कर लगाए जाते थे। राज्य उपज के छठे भाग को भूमि कर के रूप में वसूल करता था। सोलहवीं शताब्दी के अंतिम चरण में नाइयों को व्यावसायिक कर से मुक्त कर दिया गया था। सामाजिक एवं सामुदायिक करों में विवाह कर बहुत रोचक था। यह कर वर एवं वधु दोनों पक्षों से वसूल किया जाता था। किसी के साथ पक्षपात नहीं किया जाता था। दोनों के साथ समान रूप से कर वसूल किए जाते थे। विजयनगर के नरेशों ने विधवा को विवाह कर से मुक्त करके इस प्रकार के विवाह को न केवल सामाजिक मान्यता प्रदान करने का प्रयत्न किया, अपितु विधवाओं की दयनीय स्थिति को सुधारने की कोशिश भी की। विजयनगर के ऐसे ग्राम जिनकी भूमि राज्य के प्रत्यक्ष नियंत्रण में थी, इन ग्रामों के किसान राज्य को कर देते थे। सैनिक एवं असैनिक अधिकारियों को विशेष सेवाओं के बदले जो भूखंड दिए जाते थे, ऐसी भूमि को अमरम कहा जाता था। इसके प्राप्तकर्ता अमर नायक कहलाते थे तथा इस भूधारण व्यवस्था को नायंकर कहा जाता था। प्रारंभ में नायंकर व्यवस्था केवल सेवा की शर्तों पर आधारित थी, परंतु बाद में यह अनुवांशिक हो गई। विजयनगर प्रशासन में सिंचाई का कोई विभाग नहीं था। राज्य में सिंचाई की व्यवस्था व्यक्तिगत प्रयासों द्वारा की जाती थी। सिंचाई के साधनों के विस्तार में मंदिरों, मठों, व्यक्तियों और संस्थाओं ने समान रूप से योगदान दिया। सिंचाई के साधनों के विकास या सुधार करने वालों को राज्य कर मुक्त भूमि प्रदान करता था। यदि किसी व्यक्ति की बिना किसी वारिस के मृत्यु हो जाती थी तो ऐसे व्यक्ति की संपत्ति का उपयोग सिंचाई के साधनों की मरम्मत के लिए किया जाता था। विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा प्रणाली भारत की सर्वाधिक प्रशंसनीय मुद्रा प्रणालियों में से एक थी। विजयनगर का सर्वाधिक प्रसिद्ध सिक्का स्वर्ण का वराह था, जिसे विदेशी यात्रियों ने हुन, परदोष या पगोड़ा के रूप में उल्लेख किया है। सोने के छोटे सिक्के को प्रताप तथा फनम कहा जाता था। चांदी के छोटे सिक्के तार कहलाते थे। विजयनगर का वराह एक बहुत सम्मानित सिक्का था, जिसे पूरे भारत तथा विश्व के प्रमुख व्यापारिक नगरों में स्वीकार किया जाता था।
विजयनगर साम्राज्य के सिक्कों से वहां के नरेशों के धार्मिक विश्वासों का भी पता चलता है। इसके उपरांत गोलकुंडा तथा बीजापुर के विरुद्ध सैनिक अभियान से दक्षिण की मुस्लिम रियासतों ने एक संघ बना लिया। इससे विजयनगर की सैनिक शक्ति कमजोर हो गई। साथ ही विजयनगर का पतन या फिर हम बोल सकते हैं कि विजयनगर का अंत हो गया। इसके पतन के साथ ही विजयनगर साम्राज्य का अंत हो गया। इसी के साथ यह सेशन समाप्त होता है। अगले सेशन में मैं आप लोगों को बहमनी साम्राज्य के बारे में बताऊंगी। अगर आप लोगों को मेरा सेशन अच्छा लगा तो ऐसे ही और भी सेशन देखने के लिए मेरे चैनल Historical Story को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, तभी आप लोगों को मेरे सेशंस के नोटिफिकेशन मिलेंगे।